हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल marine world में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को I T I wireman course के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप I T I wireman course करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखिएगा। हम इस वीडियो में I T I course के वायरमैन ट्रेड के बारे में बारीकियों से जानने वाले हैं, जैसे कि I T I wireman course क्या है, I T I wireman course कैसे करें, इस कोर्स की फीस कितनी है, इस कोर्स को करने के लिए देश भर में बेस्ट कॉलेजेस कौन कौन से हैं, I T I wireman बनने के बाद कौन सी जॉब मिलेगी, इसकी सैलरी कितनी होगी, इससे जुड़ी तमाम बातें हम आज के इस वीडियो में जानेंगे। इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, I T I course के अंतर्गत कई सारे ट्रेड्स हैं, उनमें से वायरमैन भी एक फेमस ट्रेड माना जाता है, जिसे करने के बाद सरकारी और प्राइवेट दोनों सेक्टर्स में आसानी से जॉब मिलती है। इसके अलावा कोई चाहे तो खुद का बिजनेस भी शुरू कर सकता है। दोस्तों, I T I wireman I T I की एक ट्रेड है जिसमें कैंडिडेट्स को वायरिंग से रिलेटेड जानकारी दी जाती है, जैसे कि वायर इंस्टॉलेशन, रिपेयरिंग, रिप्लेसमेंट और बिजली से जुड़ी सभी बारीक जानकारियाँ दी जाती हैं। दोस्तों, दूसरे I T I trades की तरह इसमें भी एडमिशन लेने के लिए कैंडिडेट्स को कुछ मिनिमम एलिजिबिलिटीज़ यानी कि न्यूनतम पात्रता पूरी करनी होती है। सबसे पहले एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो किसी आप किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कम से कम आठवीं पास हुए होने चाहिए, लेकिन मेरे हिसाब से दसवीं या बारहवीं कक्षा पूरी करने के बाद ही आप आपको इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहिए। दोस्तों, इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए मिनिमम एज चौदह साल है और मैक्सिमम एज की कोई लिमिट नहीं है। हालांकि कुछ इंस्टीट्यूट्स में मैक्सिमम चालीस साल तक के कैंडिडेट्स एडमिशन ले सकते हैं। दोस्तों, अब हम ये जान लेते हैं कि I T I wireman का कोर्स आपको क्यों करना चाहिए। दोस्तों, ये कोर्स ऐसे कैंडिडेट्स के लिए सही है जो ज़्यादा आगे तक पढ़ाई नहीं करना चाहते हैं और जल्द से जल्द कोई जॉब करना चाहते हैं। दोस्तों, इसमें एडमिशन लेने के लिए कुछ खास एलिजिबिलिटीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। आप आठवीं के बाद इसमें डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। दोस्तों, वायरमैन बनने के बाद हमारे देश के अलावा यू ए ई, कतर जैसे देशों में जॉब के काफ़ी सुनहरे मौके मिलते हैं। दोस्तों, जॉब के अलावा कोई चाहे तो खुद का बिजनेस भी शुरू कर सकता है और आत्मनिर्भर बन सकता है। दोस्तों, I T I wireman के कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आपको कुछ स्टेप्स को बारीकी से फॉलो करना होगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको आठवीं कक्षा पास करनी होगी। दोस्तों, I T I wireman course की पढ़ाई करने के लिए आपको कम से कम आठवीं कक्षा पास करना होगा। आपको किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से मिनिमम पैंतीस परसेंट नंबर के साथ आपको आठवीं कक्षा पास करना होगा। लेकिन ज़्यादातर मामलों में देखा गया है कि जो स्टूडेंट दसवीं या बारहवीं के बाद ये कोर्स करते हैं उन्हें जॉब आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, आठवीं कक्षा पास करने के बाद आपको कॉलेज का एप्लीकेशन फॉर्म भरना होता है।
दोस्तों, I T I course में एडमिशन के लिए हर साल जून जुलाई महीने में फॉर्म निकलती है। ज़्यादातर मामलों में ऑफलाइन ही फॉर्म भरना होता है, लेकिन कुछ कॉलेजेस ऑनलाइन फॉर्म भरने की सुविधाएं देते हैं। दोस्तों, फॉर्म भरते समय कैंडिडेट्स के सारी डिटेल्स और डॉक्यूमेंट्स की स्कैन कॉपी अपलोड करनी होती है और लड़कों के लिए एप्लीकेशन फ़ी दो सौ रुपये और लड़कियों के लिए सौ रुपये होती है। दोस्तों, एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद आपको एडमिशन का प्रोसेस फॉलो करना होता है। दोस्तों, एडमिशन की बात की, की जाए तो ज़्यादातर सरकारी कॉलेजेस में मेरिट के आधार पर एडमिशन मिलता है और कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जहां पर डायरेक्ट एडमिशन मिल जाता है। इसके लिए आप जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं उस कॉलेज के साथ आपको कांटेक्ट करना होता है और एडमिशन फ़ी जमा करने के बाद आपको एडमिशन मिल जाता है। दोस्तों, I T I wireman course की फ़ीस की बात की जाए तो सरकारी कॉलेजेस में न के बराबर फीस लगती है, लेकिन प्राइवेट कॉलेजेस में सरकारी कॉलेजेस की तुलना में कई गुना अधिक फीस देनी पड़ती है। आमतौर पर सरकारी कॉलेजेस में हर साल तीन हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक की फ़ीस देनी होती है। वहीं प्राइवेट कॉलेजेस में हर साल तीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार रुपये तक की फ़ीस देनी पड़ सकती है। दोस्तों, I T I wireman course दो साल का कोर्स होता है जिसमें चार सेमेस्टर्स होते हैं। हालांकि कुछ इंस्टीट्यूट्स में एनुअल एग्जाम भी लिया जाता है। दोस्तों, I T I wireman course के सिलेबस के अंतर्गत दो पार्ट्स होते हैं। पहला है थ्योरी और दूसरा है वर्कशॉप। दोस्तों, बात करें फर्स्ट ईयर के थ्योरी के सिलेबस की तो इसका सिलेबस है electricity, occupational safety and health, solders, flux, Ohm's law, electric accessories, magnetism, resistors, Kirchhoff's law, semiconductor, earthing, A C D C. और दोस्तों, बात करें फर्स्ट ईयर के वर्कशॉप के सिलेबस की तो इसका सिलेबस है basic electricity, heat and temperature, material science, trigonometry, unit, fraction, percentage. और दोस्तों, सेकेंड ईयर के थ्योरी की बात करें तो इसका सिलेबस है soldering, electrical power, L E D, diode, transistor, capacitor, U G cable, transformer, D C generator, D C motor, E M F, common electrical accessories, three phase induction motor और सबस्टेशन इक्विपमेंट। और दोस्तों, बात करें सेकेंड ईयर के वर्कशॉप के सिलेबस की तो इसका सिलेबस है quadratic equation, A C wave calculation, series and parallel connection, estimation and costing, elasticity, indices, material, number system, magnetism, centre of gravity और फ्रैक्शंस। दोस्तों, I T I wireman course करने के बाद जॉब की बात की जाए तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद आप सरकारी या प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में जॉब कर सकते हैं। आप चाहें तो हायर स्टडीज़ के लिए पॉलिटेक्निक का कोर्स भी कर सकते हैं। डिप्लोमा करने वालों के लिए इलेक्ट्रीशियन सबसे अच्छा ट्रेड माना जाता है। दोस्तों, I T I wireman का कोर्स करने के बाद बात करें आप कहां कहां पर जॉब पा सकते हैं तो दोस्तों, आप इस कोर्स को करने के बाद अप्रेंटिस प्रोग्राम में भाग ले सकते हैं। आप इंडियन रेलवेज़ में जॉब पा सकते हैं, आप इंडियन आर्मी में जॉब पा सकते हैं, आप पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ में जॉब पा सकते हैं, आप इंडियन पोर्ट्स में जॉब पा सकते हैं, आप पावर प्लांट्स में जॉब पा सकते हैं, आप कोल इंडिया में जॉब पा सकते हैं, आप फैक्ट्रीज़ और इंडस्ट्रीज़ में जॉब पा सकते हैं और आप बिजली विभाग में भी जॉब पा सकते हैं। दोस्तों, I T I के वायरमैन ट्रेड करने के बाद सैलरी की बात की जाए तो अगर आपको सरकारी सेक्टर में जॉब मिलती है तो सैलरी थोड़ी ज़्यादा होगी और अगर आप प्राइवेट सेक्टर में जॉब पाते हैं तो सैलरी थोड़ी कम होगी। आमतौर पर शुरुआती सैलरी नौ हज़ार रुपये से लेकर बारह हज़ार रुपये तक मिलती है और जैसे जैसे आपका इस क्षेत्र में एक्सपीरियंस बढ़ता जाता है वैसे वैसे आपकी सैलरी भी बढ़ती ही जाती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने जाना I T I wireman का कोर्स क्या है और इसके बारे में मैंने आप लोगों को आज के इस वीडियो में डिटेल से बताया है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो अपने फ्रेंड्स तक इसे जरूर शेयर करें और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।